हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे causes for the English success and the French failure की। अंग्रेजी कंपनी एक निजी उद्यम थी जिसने लोगों में उत्साह और आत्मविश्वास की भावना पैदा की। इस पर कम सरकारी नियंत्रण के साथ यह कंपनी सरकार की मंजूरी की प्रतीक्षा किए बिना जरूरत पड़ने पर तत्काल निर्णय ले सकती थी। दूसरी ओर फ्रांसीसी कंपनी राज्य की चिंता थी। इसे फ्रांसीसी सरकार द्वारा नियंत्रित और विनियमित किया गया था और सरकार की नीतियों और निर्णय लेने में देरी से प्रभावित हुआ था। अंग्रेजी नौसेना फ्रांसीसी नौसेना से श्रेष्ठ थी। इसने भारत और फ्रांस में फ्रांसीसी संपत्ति के बीच महत्वपूर्ण समुद्री लिंक को काटने में मदद की। अंग्रेजों के पास तीन महत्वपूर्ण स्थान थे, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास, जबकि फ्रांसीसी के पास केवल पांडिचेरी। फ्रांसीसी ने अपने व्यवसायिक हितों को क्षेत्रीय महत्वाकांक्षा के अधीन कर दिया, जिससे फ्रांसीसी कंपनी को धन की कमी हो गई। अपने साम्राज्यवादी इरादों के बावजूद अंग्रेजों ने अपने व्यवसायिक हितों की कभी उपेक्षा नहीं की, इसलिए उनके पास अपने प्रतिद्वंदियों के खिलाफ युद्धों में महत्वपूर्ण रूप से मदद करने के लिए हमेशा धन और परिणामी वित्तीय स्थिति थी। भारत में अंग्रेजों की सफलता का एक प्रमुख कारक ब्रिटिश खेमे में कमांडरों की श्रेष्ठता थी। अंग्रेजी पक्ष के नेताओं की लंबी सूची की तुलना में sir Eyre Coote, major Stringer Lawrence, Robert Clive और कई अन्य। फ्रांसीसी पक्ष पर केवल डुप्लेक्स था। तो ये था चैप्टर थ्री का एक topic causes for the English success and the French failure के बारे में। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट जरूर करें।